हेलो दोस्तों, मैं उमेश कुमार, आप देख रहे हैं IC news YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में जानेंगे कि DigiPay का जब नया वर्जन आता है तो आपको DigiPay का नया वर्जन कहाँ से आपको डाउनलोड करना है और कैसे करना है आपको डाउनलोड, और फर्स्ट टाइम अगर आप यूज कर रहे हैं DigiPay तो आपको कैसे एक्टिव करना है DigiPay को। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना कंप्यूटर पे जो डिवाइस है, बायोमेट्रिक डिवाइस जैसे मंत्रा, मोर्फो, तो उसका सॉफ्टवेयर आप इंस्टॉल करके रखेंगे। उसके बाद आप DigiPay का जो New Version है उसे आप डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपके पास पुराना वर्जन है DigiPay का तो उसे अनइंस्टॉल कर लेंगे और सी ड्राइव में जाके सीएससी का जो DigiPay का फाइल है उसे भी आप डिलीट कर देंगे। उसके बाद आपको DigiPay का नया वर्जन इंस्टॉल करना है, उसके बाद ही आपको काम करेगा। तो चलिए दोस्तों, हम आपको पूरी जानकारी देते हैं। आप वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखेंगे, वीडियो को स्किप नहीं करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले गूगल में टाइप करेंगे DigiPay. तो यहाँ पर आपको ऊपर में ही लिंक मिल जाएगा, DigiPay का लिंक, उसे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद DigiPay का साइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप DigiPay का नया वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नया वर्जन आपको यहाँ पर हमेशा मिल जाएगा, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए डाउनलोड हो रहा है, कुछ ही देर में ये डाउनलोड हो जाएगा। तो देखिए ये डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। अब DigiPay फाइल को ओपन कर लेते हैं और इसका जो DigiPay का सेटअप है इसे आप इंस्टॉल करेंगे। डबल क्लिक यहाँ पर हम कर सकते हैं। उसके बाद देखिए DigiPay का सेटअप है, इस पर हम डबल क्लिक करके इंस्टॉल करेंगे और नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे, ये इंस्टॉल होते जाएगा। उसके बाद फिनिश कर देंगे। अब हम अपने डेस्कटॉप पे आ जाएंगे और DigiPay का जो लोगो है उस पर डबल क्लिक करेंगे। तो कुछ ही देर में ये DigiPay ओपन हो जाएगा।
दोस्तों, आपको बायोमेट्रिक डिवाइस यानी फिंगरप्रिंट को कंप्यूटर से कनेक्ट करके रखना है। तो देखिए, ये DigiPay ओपन हो चुका है, ये फर्स्ट लॉगिन है। यहाँ पर हम सी एस सी I D, जो भी सी एस सी I D है उसे हम डाल देंगे। उसके बाद देखिए टिक मार्क लगाना है, प्रोसीड करना है। एंटीवायरस यहाँ पर देख सकते हैं, अलाउ कर देते हैं। अब रजिस्टर Mobile नंबर पे ओटीपी जाएगा, जो सीएससी से रजिस्टर किया हुआ उस नंबर पे ओटीपी जाएगा। तो ओटीपी आ चुका है Mobile नंबर पे। अब यहाँ पर ओटीपी को हम डाल देते हैं, इसको क्लोज कर लेते हैं और ओटीपी टाइप करते हैं। उसके बाद वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको कुछ टाइम लग सकता है वैलिडेट होने में। यहाँ पर देखिए वीएलई इंफॉर्मेशन अवेलेबल। दोस्तों, आपको हम लाइव दिखा रहे हैं किस तरह से आप DigiPay डाउनलोड करके आप उसे फर्स्ट टाइम एक्टिव कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हम टिक मार्क लगा देंगे। यहाँ पर देख सकते हैं जो बॉक्स बना हुआ है टिक करने के लिए, तो हम उस पर टिक कर देंगे और ऑथेंटिकेट करेंगे। उसके बाद वीएलई अपना फिंगरप्रिंट डिवाइस पे अपना फिंगर लगा सकता है। जैसे ही फिंगर कैप्चर हो जाता है, यहाँ पर देखिए ओके कर देना है, रीस्टार्ट एप्लीकेशन हो जाएगा। कुछ देर में आपको रीस्टार्ट कर देना है DigiPay एप्लीकेशन को। तो देखिए DigiPay ओपन नहीं होगा तो आप इस पर डबल क्लिक करके फिर से आप ओपन कर सकते हैं दोबारा। तो देखिए अभी तक DigiPay रीस्टार्ट नहीं हुआ तो हम डबल क्लिक कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर सी एस सी I D डाल देंगे और यहाँ पर टिक मार्क लगा के स्कैन पे क्लिक करेंगे और जो वी एल ई है अपना फिंगरप्रिंट डिवाइस में अंगुली रखेगा, स्कैन करेगा। जैसे ही स्कैन सक्सेसफुल हो जाता है तो फिर से रजिस्टर Mobile नंबर पे एक ओ टी पी जाएगा। तो ओ टी पी को यहाँ पर टाइप कर देते हैं। उसके बाद वैलिडेट ओ टी पी पे क्लिक करेंगे। तो देखिए ये सक्सेसफुल हो चुका है। आप देख सकते हैं इस तरह का जो DigiPay का डैशबोर्ड आपको दिखाई पड़ेगा। तो दोस्तों आप भी अगर नया हैं तो आप नया वर्जन का डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर बैलेंस चेक कर लेंगे, बैंक का बैलेंस। सबसे पहले हम बैलेंस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद बैंक सेलेक्ट करेंगे कौन सा बैंक का बैलेंस चेक करना है और यहाँ पर कस्टमर का आधार नंबर टाइप करेंगे। जो भी कस्टमर का आपको बैलेंस चेक करना है वो कस्टमर का आधार नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद देखिए आपको टिक लगा के स्कैन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद कस्टमर अपना फिंगरप्रिंट पे अपना अंगुली रखेगा। जैसे ही स्कैन कंप्लीट हो जाता है तो कस्टमर का कितना बैलेंस है वो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों एक कस्टमर का हमको पैसा Withdraw करना है तो हम Withdraw पे हम क्लिक करेंगे।
जो सबसे ऊपर Withdraw है इस पर क्लिक कर देते हैं और जो बैंक से पैसा Withdraw करना हो बैंक यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे और वो कस्टमर का आधार अमाउंट टाइप कर देंगे, मतलब कितने अमाउंट निकालेगा। उसके बाद आधार नंबर टाइप करेंगे कस्टमर का। उसके बाद फिर से टिक मार्क लगा देना है, स्कैन पे क्लिक करना है। कस्टमर फिर से फिंगरप्रिंट डिवाइस पे अपना अंगुली रखेगा। जैसे ही फिंगर सक्सेसफुल हो जाता है तो उसके बाद कस्टमर का जो पैसा है वो Withdraw हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप DigiPay में काम कर सकते हैं अच्छे तरह से। तो दोस्तों आप भी अगर नया है तो आप नया वर्जन का डाउनलोड कर सकते हैं और DigiPay आप चला सकते हैं। फर्स्ट टाइम लॉगिन करना है तो इसी तरह से आप कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें। दोस्तों आप चाहते हैं कि आपको हमेशा नए नए अपडेट मिलते रहेगा और सीएससी के बारे में और भी जानकारी चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन आप दबा कर रखें ताकि आपको नए अपडेट मिलते रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.